Hello friends, आप देख रहे हैं आपका चैनल INVESTMENT ka bazar और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं BHEL के स्टॉक के बारे में। फ्रेंड्स, BHEL के अभी अभी RESULTS आउट हुए और दोस्तों लॉस से कंपनी प्रॉफिट में आ चुकी है। जानेंगे दोस्तों क्या होंगे 28 जनवरी के इंटरडे टारगेट, स्टॉप लॉस और रेजिस्टेंस। तो वीडियो को एंड तक देखना, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं। आप देख सकते हैं ये डॉक्यूमेंट आया है BHEL की तरफ से, सत्ताईस दिसंबर, सत्ताईस जनवरी आज के दिन RESULTS आए हैं, कॉपी दी गई है RESULTS की, उसका पीडीएफ मैं आपको पढ़ के बता दूंगा अभी। Time of commencement of meeting दो पचास और आप देख सकते हैं तीन पैंतालीस तक RESULTS आ गए थे BHEL कंपनी के। आप देख सकते हैं ये स्टैंड अलोन RESULTS है, profit loss before, uh, before exceptional items. आप देखिए 20 करोड़ का इधर प्रॉफिट बता रहा है। रेवेन्यू की बात कर लेते हैं दोस्तों, आप देख सकते हैं सितंबर 2021 में 5100 करोड़ का रेवेन्यू था और अभी अब अगर आप गौर से देखें तो 5206 करोड़ का रेवेन्यू आपको क्लियरली इधर दिख रहा है। यानी रेवेन्यू में दोस्तों 100 करोड़ का इजाफा साफ-साफ तौर पर BHEL कंपनी का होता हुआ देखने को मिल रहा है। कंपनी के दोस्तों अगर अपन प्रॉफिट की बात कर लें तो देख लीजिए दोस्तों सितंबर, अ, इधर आपको अगर मैं दिखाऊं दोस्तों तो आप देख सकते हैं सितंबर 2021 में कंपनी सत्तावन करोड़ के लॉस में थी। इधर आप क्लियरली देख सकते हैं नेट लॉस है कंपनी का सत्तावन करोड़ सितंबर में। बट दोस्तों अभी आप देखिए कंपनी का प्रॉफिट कितना बेहतरीन तौर पर बढ़ा है, लगभग 21 करोड़ का प्रॉफिट। जी हाँ दोस्तों, आप इधर देख सकते हैं 87 करोड़ का, अ, अ, प्रॉफिट लॉस बिफोर टैक्स था और अभी आप देख सकते हैं 20.24 करोड़ का प्रॉफिट में आ गई है कंपनी। दैट मींस कि दोस्तों company is in now in profit. और दोस्तों जब भी कोई कंपनी लॉस से प्रॉफिट में आती है तो दोस्तों एक कंपनी के लिए बहुत खुशी की बात होती है, क्योंकि दोस्तों बाजार उन्हीं कंपनी को अच्छा रिवॉर्ड देता है जो प्रॉफिट मेकिंग होती है। चलिए दोस्तों अब मार्केट की बात करते हैं। आप देख सकते हैं सेंसेक्स, निफ्टी, बैंक निफ्टी सब में आज, आ, मतलब बैंक निफ्टी में तो दोस्तों आज गिरावट तेजी थी, बट दोस्तों सब में आज, आ, भारी गिरावट थी। बट दोस्तों BHEL के स्टॉक ने आज अच्छी तेजी करके दिखाई। BHEL का स्टॉक लगभग आज साठ रुपए का लेवल तोड़ा, साठ रुपए तीस बजे तक गया, बट दोस्तों हाई से थोड़ी सी गिरावट BHEL के स्टॉक में देखी गई। ओपन की बात करें तो आज गैप डाउन ओपनिंग थी। एज दोस्तों एसजीएक्स निफ्टी ने लगभग 300 पॉइंट्स का गैप डाउन दिखाया। इसके कारण आप देख सकते हैं, अ, BHEL के स्टॉक में लगभग सैंतीस, सत्तावन रुपए पैंतालीस पैसे तक की जगह बनी और फिर दोस्तों तेजी हुई स्टॉक में, अंधा तेजी दोस्तों। जी हाँ, तीन रुपए स्टॉक आप देख सकते हैं लो से बढ़ा है, सत्तावन रुपए, अ, सत्तावन रुपए का लो है और आप हाई देखिए दोस्तों साठ रुपए पैंतीस पैसे का हाई है, लो से लगभग तीन रुपए पैंतीस पैसे। जी हाँ दोस्तों, लो से तीन रुपए पैंतीस पैसे का मूव BHEL के स्टॉक ने दिखाया है। और जिस हिसाब से दोस्तों BHEL स्टॉक के RESULTS आए, डेफिनेटली दोस्तों आई थिंक सो कल एक अपटिक BHEL के स्टॉक में आपको देखने को मिल सकता है। स्टॉक की अगर क्लोजिंग की बात करें तो फिफ्टी नाइन रुपीज फोर्टी पैसे पर दोस्तों स्टॉक ने क्लोजिंग दी है, लगभग इक्यावन मिलियन की वॉल्यूम। जी हाँ दोस्तों, काफी दिनों बाद कल अड़तीस मिलियन की वॉल्यूम BHEL के स्टॉक में देखी गई और आज इक्यावन मिलियन की। जी हाँ दोस्तों, इक्यावन मिलियन की वॉल्यूम BHEL के स्टॉक में देखी गई है काफी टाइम बाद। और डेफिनेटली दोस्तों आई थिंक सो अब ये वॉल्यूम आपको रोजाना तौर पर देखने को मिलेगी, क्योंकि एक आप कह सकते हैं कि बजट भी आने वाला है, प्लस बहुत सारे आप कह सकते हैं अनाउंसमेंट है, RESULTS भी आ गया है कंपनी का। तो डेफिनेटली दोस्तों कल आपको एक तगड़ी वॉल्यूम और एक अच्छा ब्रेकआउट बीएचईएल के स्टॉक में देखने को मिलेगा। स्टॉक के दोस्तों आप ये देख सकते हैं, एक और बार मैं आपको RESULTS के बारे में बता देता हूं। Net profit one twenty, one forty two point six million rupees versus loss two point three billion Y O Y. और अगर अपन क्यू वन क्यू की बात करें तो 1.8 बिलियन लॉस का आप कह सकते हैं कि एस्टिमेट था। तो चलिए दोस्तों अब चलते हैं बीएचईएल के इंट्राडे चार्ट्स पर और कल के इंट्राडे लेवल, स्टॉप लॉस और रेजिस्टेंस पर चर्चा करते हैं। तो फ्रेंड्स अपन बीएचईएल के इंट्राडे चार्ट्स पर आ गए। फिफ्टी नाइन रुपीज फोर्टी पैसे पर दोस्तों स्टॉक ने क्लोजिंग दी है। इधर पंद्रह पैसे, फिफ्टी नाइन रुपीज फिफ्टीन पैसे पर दिए, बट आप कह सकते हैं कि इधर एडजस्टमेंट नहीं हुआ, इसके कारण फिफ्टी नाइन फोर्टी दिखा रहा है। तो दोस्तों अब सीधे टारगेट की बात कर लेते हैं। दोस्तों RESULTS का अनुमान था 40 करोड़ का, आई थिंक प्रॉफिट का अनुमान था, बट 27 करोड़ का ही प्रॉफिट आया। दोस्तों RESULTS अनुमान से थोड़े से कम है, बट कंपनी लॉस से प्रॉफिट में आई है, तो आई थिंक सो डेफिनेटली दोस्तों एक अच्छा इंपैक्ट कल के दिन मार्केट में बीएचईएल के स्टॉक पे पड़ सकता है। तो दोस्तों कल अगर बीएचईएल का स्टॉक अच्छी तेजी में खुलता है, अगर मान लीजिए कल 5 से 6% ऊपर बीएचईएल का स्टॉक खुलता है, तो डेफिनेटली दोस्तों आपको बाइंग करनी होगी। स्टॉक में दोस्तों आप कह सकते हैं कि आगे एक लेवल है 62 और 63 रुपीज का, ये दोनों लेवल अगर टूटते हैं दोस्तों स्टॉक में कल के दिन, तो दोस्तों दैट्स अ डेफिनेट ब्रेकआउट और सेवेंटी रुपीस का टारगेट आपको बीएचईएल के स्टॉक में देखने को मिलेगा। तो दोस्तों कल आपको बाइंग करनी है बीएचईएल के स्टॉक में, अगर सीएमपी पर मिलता है तो सीएमपी पर खरीदारी करें। सिक्सटी टू रुपीस के टारगेट के लिए बीएचईएल के स्टॉक में आपको खरीदारी करके चलनी है with a stop loss of rupees fifty eight. जी हाँ दोस्तों, फिफ्टी एट रुपीस का स्टॉप लॉस, सिक्सटी टू रुपीस का टारगेट। लॉन्ग टर्म टारगेट की मैं बात करूं दोस्तों तो मिनिमम एटी रुपीस का टारगेट तो दोस्तों लॉन्ग टर्म में आप लेके चल ही ले, आराम से एटी रुपीस तक का आपका टारगेट बीएचईएल के स्टॉक में डेफिनेटली देखने को मिलेगा। तो दोस्तों that's it for video. Overall मैं बीएचईएल के स्टॉक में बुलिश हूं, बजट भी आने वाला है, तो आई थिंक सो बीएचईएल का स्टॉक एक अच्छी तेजी करके दिखाएगा। तो दोस्तों दैट्स इट फॉर वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना दोस्तों। Thank you friends for watching this video.